नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज कुमार शास्त्री आप सभी भाइयों को Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। दोस्तों आज की video हम सबसे हटकर बताने वाले हैं। दोस्तों जैसे कि आप लोग गंगा जी के बारे में भली भांति जानते हैं, गंगा जी इस भूतल पर कब आई थी? गंगा जी आई थी बरसों पहले, हमारे पूर्वजों का उद्धार करने के लिए इस भूतल पर आई थी और आने के बाद हमारे पूर्वजों का उद्धार किया। लेकिन दोस्तों लोगों का मानना ये है कि गंगा जी में स्नान करने से हमारे पाप नष्ट हो जाते हैं। दोस्तों गंगा जी का जल पवित्र मान करके लोग अपने घर पर भी लेकर के आते हैं। लेकिन दोस्तों मैं इस बात को जानता हूँ कि आज के इस कलयुग में गंगा जी में स्नान करने से आप लोगों को कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। क्यों? क्योंकि गंगा स्नान कैसे किया जाता है इस बारे में हम लोग अच्छी तरीके से नहीं जानते हैं कि गंगा स्नान कैसे करें। तो दोस्तों हम आपको इस video में बताएंगे कि, कि गंगा स्नान करने का सही तरीका क्या है। तो बने रहे हमारी video के साथ में। जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली अगली video आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। दोस्तों गंगा जी को हम धर्म की माँ मानते हैं, लेकिन दोस्तों आप लोग गंगा जी के जल को पवित्र मानते हैं। आप लोगों ने देखा होगा हमारी माता मैंने भाई बंधु सभी लोग गंगा जी में स्नान करने के लिए जब जाते हैं गंगा जी में घुस जाते हैं और दस पाँच मिनट नहीं बल्कि घंटों उसमें तैरते रहते हैं, कुल्ला करते हैं, उसी में थूक देते हैं। हमारे अन्य भाई जो है वो गंगा जी के जल को पी रहे होते हैं, कुछ लोग उसी जल को घर लाते हैं। तो दोस्तों आप ये समझ लीजिए कि गंगा जल का पवित्र जल आप मानते हैं तो उसको अपवित्र कर रहे नहीं कर रहे हैं। पहली बात यह है गंगा जी में घुस कर के स्नान नहीं करना चाहिए। दोस्तों हम आपको बता दें श्रीमद् भागवत से जुड़ी ये कथा है। दोस्तों गोपिकाएं जल में निर्वस्त्र हो करके स्नान कर रही थी। भगवान श्री कृष्ण ने चीर चुराए और उनको संदेश दिया कि आपको जल में नग्न हो करके स्नान नहीं करना चाहिए, इसमें वरुण देवता का अपमान होता है, क्योंकि जल के राजा वरुण देवता हैं, इसमें वरुण देवता का अपमान होता है। तो दोस्तों पहली बात यहीं पर सिद्ध होती है श्री कृष्ण के वचनों द्वारा कि हमें और आपको जल में घुस कर के स्नान कभी नहीं करना चाहिए। हम देखते हैं गंगा जी पर जा कर के लोग गंगा जी में घुस कर के स्नान करते हैं और आप लोग खुद ही विचार कीजिए क्या गंगा जल हम पी सकते हैं? जब हम लोगों ने उसे उसमें नहा करके घुस करके जब नहाया धोया कुल्ला किया तो वो जन जल पीने योग्य है नहीं है। थोड़ी देर के लिए आप मान लीजिए कि हम खाना खा रहे हैं, हमारे पास किसी बर्तन में पानी भरा हुआ रखा है, तो दोस्तों कोई बच्चा आकर के उसमें पैर डाल दे पैर, तो क्या जल हम वो पिएंगे? नहीं पिएंगे। तो दोस्तों इसी प्रकार से हम लोगों को समझ लेना चाहिए कि गंगा जी में घुस कर के कभी स्नान नहीं करना चाहिए।
तो दोस्तों, Ganga Ji snan करने का सही तरीका क्या है, इस video को अंत तक जरूर देखें जिससे सारी जानकारी आपको मिल सके। दोस्तों, गौतम ऋषि जो थे, जब भी गंगा स्नान करने के लिए जाते थे तो अपने घर से एक कमंडल साथ लेकर के जाते थे, क्योंकि जब भी गंगा स्नान करते थे तो गंगा जी से जल भर करके अपने सर पर डालते थे और बालू की एक मिढ़निया बना लेते थे, जिससे उनके सर का उतरा हुआ जल वापस दोबारा गंगा जी में ना जाए। तो दोस्तों, आपको Ganga Ji snan कैसे करना चाहिए, अब गौर से सुने। जब भी आप Ganga Ji snan करने के लिए जाएं तो सर्वप्रथम अपने घर पर स्नान आदि से निवृत्त होकर गंगा जी पर जब पहुँचें, गंगा जी के दर्शन करें, गंगा जी के पैर छुएं और अंजलि में जल लेकर के तीन बार पी लें, क्योंकि गोस्वामी तुलसीदास जी एक चौपाई में बताते हैं, दरस परस मुख मंजन पाना, होए कल्याण कहें वेद पुराणा। गंगा जी के दर्शन करें और तीन बार आचमन करें, बस यही Ganga Ji snan करने का सही तरीका है। तो दोस्तों, जैसा कि हमने बताया, अगर आप इस प्रकार गंगा स्नान करते हैं तो आपको निश्चित ही गंगा स्नान करने का फल प्राप्त होगा। तो दोस्तों, ये video अगर आपको अच्छी लग रही हो तो ये संदेश हर व्यक्ति के पास पहुंचना चाहिए। इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे ये video हर व्यक्ति के पास पहुंचे, तो लोग आगे चल कर के ये कदम ना उठाएं, Ganga Ji में घुसकर स्नान ना करें और गंगा जी के जल को दूषित ना करें। दोस्तों, अगर इससे रिलेटेड आपको कोई प्रश्न पूछना है तो हमें कमेंट में ज़रूर लिखें, ताकि हम आपको उस प्रश्न का जवाब दे सकें। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, इससे रिलेटेड video अगली आने वाली है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली अगली video आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। जय जय श्री कृष्णा, जय जय श्री राधे, Har har gange.